हाई युडीवन मैं डोक्टर नगेंदर थालोर इंट्रवेंशन कार्डियोलोजिस्ट हूँ और आज के इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि पल्स अपन कैसे ठील कर सकते हैं और काउंट कर सकते हैं कि अपना पल्स रेट कितना चल रहा है तो पल्स होती क्या है कि जैसे ही फील होएगी तो ये पल्स अपन अपने बोडी में कई जगह पे चेक कर सकते हैं और उसको काउंट भी कर सकते हैं कि कितनी पल्स चल रही है तो इस वीडियो में अपन देखेंगे एक तीन पॉइंट पे अपन कैलकुलेट करेंगे पल्स को पहला है रेडियल आर्टरी पे और इसको फील करने के लिए जो अपने अंगूटा है उसकी तरफ आप आईए और अंगूटे के नीचे यहाँ पे जहां बोन फील होती है आपको इसके अपनी दो अंगूलिया रखेंगे तो आपको फील हो जाएगा यहां पर धक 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 जैसा लगेगा यहां पर ठीक इस तरह आप काउंट कर सकते हैं पूरी एक मिन्ट के लिए काउंट करना देता है लेकिन इदिए आप एक मिन्ट पूरा काउंट नहीं कर पाते हैं आप 15 सेकिंड काउंट करिए और उसको चार गुना कर दीजिए या 30 सेकिंड काउंट करिए और उसको डबल कर दीजिए तो उसके लिए आप दो फिंगर लीजिए। आपका यह जो बॉन है, सेंटर का युए अविंद पाइप है। उसके लेटल मेदाए, जैसरे आप लेटल में जाएगे। इधर आपको कर्योट्ट फील हो जाएगा। क्रेटिड यह जैसे आपको फील होता है उसके बाद में आप काउंट करें काउंट करके आप वह पंद्र शेकिन के लिए क्लिए काउंट करके उसको च्यार गुना कर सकते हैं तो वह आपको पल्स रेट आजाएगा कि कितना चल रहा है तीसरा मैतेड है पेर की पल्स के लिए को क्या करना है यह जैसे आपका अंगुटा है और यह अंगुली है इन दोनों के बीच में यह दोनों अंगुलिया रखनी है यहां पर तो आपको यहां पर इसली फील हो जाएगी अब यह आप खुद काउंट नहीं कर पा रहे हैं तो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनसे एक आपन काउंट कर सकते हैं जैसे अपन बी पी चेक करते हैं अपना तो गर पे जो भी बी-पी इस्ट्रूमेंट होता है उसमें बीपे के नॉर्मल पल्स 60-100 के बीच में होती है और यदि अपनी पल्स 60 से कम जा रही है जैसे 50 होगी या 40 होगी तो उसको बोलते हैं Bradycardia यानि यह दड़कन अपनी कम हो रही है और बहुत ज़्यदा कम हो जाती है तो फिर क्या सरीर में proper blood supply नहीं हो पाएगी तो अपने को जैसे चकर आना, तकाम लगना, और बेशी जैसा लगना लग जाता है, इसी तरह यदि अपनी पल्स सो से ज़्यदा जा रही है, तो उसको टेकी कार्डिया कहते हैं, याणी अपनी तेज चल रही है बहुत, पल्स है या ज़र्ण जो तेज चल रही है तो उसको sinus टेकिकार्डिया बोलती है और विए दी वह बहुत ज़्यदा रहेगी तो आपको palpitation फील होएगा चाती में आपको धक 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 अपको फील हो जाएगा और चक्कर आना चाती में दर्द होना सांस में दिक्कत होना यह सब हो सकता है इसके अलावा यह दि आपकी दडखन regular नहीं चल रही है, जैसे आप फिल कर रहे हैं, तो कभी जल्दी आ रही है, कभी धीरे आ रही है, तो एकदम regular नहीं चल रही है, इर्रेगुलर चलती है, तो वो भी हनिकारक रहती है, क्योंकि जब इर्रेगुलर रहती है, जिसको etal fibrillation बोलते हैं और उस condition में आपका हार्ट एक बार तो तेज तेज कॉंटेट करेगा, एक बार दीरे करेगा, तो वो proper blood supply नहीं कर पाएगा, तो हार्ट में कई बार दर्द होना और पेर सुना होना यह सब हो जाता है, इसलिए यह जरूरी है कि आप अब जाने है आपकी pulse rate कितनी चल रही है, regular है कितनी है, दीरे चल रही है या तेज चल रही है, तो यह आप जान सकते हैं, और यह दिए उसमें कुछ दिक्कत है, तो आप रोपर consult कर सकते हैं अ और उसका treat कर सकते हैं, धन्यवादा है